क्वेश्चन नंबर 202, नीति का पंडित और शाक्य मुनि किसे कहा जाता है? सही आंसर होगा ह्वेनसांग को। क्वेश्चन नंबर 203, हर्षवर्धन का दरबारी कवि था। सही आंसर होगा बाणभट्ट। क्वेश्चन नंबर 204, पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को 634 ईस्वी में पराजित किया था नर्मदा नदी के तट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, हर्षवर्धन प्रत्येक पाँच वर्ष बाद धार्मिक सम्मेलन करता था प्रयागराज में। हर्षवर्धन के भू राजस्व का दर था one by six. Question number दो सौ छः, पल्लव वंश का संस्थापक था सिंह विष्णु। क्वेश्चन नंबर 207, पल्लवों की राजधानी थी कांचीपुरम जो कि तमिलनाडु में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 208, नटराज की मूर्तियां हैं चोल काल की। क्वेश्चन नंबर 209, राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक था। सही आंसर होगा Dantidurga. Next question, question number 210, Rashtrakuta वंश की राजधानी थी मान्यखेट। क्वेश्चन नंबर 211, चालुक्यों की राजधानी थी Vatapi. Next question, question number 212, Kalyani के चालुक्य वंश की स्थापना किया था तैलप द्वितीय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, चोल वंश का अंतिम राजा था राजेंद्र थर्ड। क्वेश्चन नंबर 214, होयसल वंश की राजधानी थी द्वार समुद्र। क्वेश्चन नंबर 215, हुणों का आक्रमण हुआ स्कंदगुप्त के समय। क्वेश्चन नंबर 216, हुणों का प्रथम शासक था Toramana. Next question, question number 217, Bharat में प्रथम बार सैनिक शासन व्यवहार में लाया था ग्रीकों ने। क्वेश्चन नंबर 218, नौसैनिक शक्ति के लिए प्रसिद्ध था चोल। क्वेश्चन नंबर 219, स्थानीय स्वशासन विशेषता थी चोल वंश का। क्वेश्चन नंबर 220, सैयद वंश का संस्थापक था खिज्र खां। क्वेश्चन नंबर 221, सैयद वंश का अंतिम शासक था Alauddin Ahmad Shah. Next question, question number 222, टोपी सीकर अपना जीवन निर्वाह करने वाला सुल्तान था नसरुद्दीन महमूद। क्वेश्चन नंबर 223, मिहिर गुला पराजित हुआ था यशोवर्मन द्वारा। क्वेश्चन नंबर 224, वराह मिहिर थे खगोलविद। क्वेश्चन नंबर 225, संगम युग का महान शासक था करिकाल।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 226, संगम का तात्पर्य होता है कवियों की गोष्ठी। क्वेश्चन नंबर 227, प्रथम एवं तृतीय संगम हुआ था मदुरै में। क्वेश्चन नंबर 228, द्वितीय संगम हुआ था कपाटपुरम में। क्वेश्चन नंबर 229, प्रथम संगम के अध्यक्ष थे अगस्त्य ऋषि। क्वेश्चन नंबर 230, जजिया कर प्रचलन किया था मोहम्मद बिन कासिम ने। क्वेश्चन नंबर 231, अरबों ने भारत पर आक्रमण किया था मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में। क्वेश्चन नंबर 232, भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम मुस्लिम था मोहम्मद बिन कासिम, जो कि 712 ईस्वी में आक्रमण किया था भारत पर। क्वेश्चन नंबर 233, महमूद गजनवी ने भारत पर हमला किया था 17 बार। पहला आक्रमण किया था 1001 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 234, ग्यारह सौ इक्यानवे की तराइन के प्रथम युद्ध में पृथ्वीराज चौहान ने हराया था मोहम्मद गोरी को। क्वेश्चन नंबर 235, ग्यारह सौ बानवे की तराइन का दूसरा युद्ध हुआ था, मोहम्मद गोरी ने हराया था पृथ्वीराज चौहान को। क्वेश्चन नंबर 236, 1025 ईस्वी में सोमनाथ मंदिर को लूटा गया था मोहम्मद गजनवी द्वारा। क्वेश्चन नंबर 237, मोहम्मद बिन तुगलक अपनी राजधानी दिल्ली से ले गया था दौलताबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, तैमूर लंग ने भारत पर आक्रमण किया था तीन सौ अंठानवे ईस्वी में नसरुद्दीन महमूद के काल में। क्वेश्चन नंबर 238, जौनपुर नगर का संस्थापक था फिरोज तुगलक। क्वेश्चन नंबर 239, हैदराबाद स्थित चार मीनार को बनवाया था कुली कुतुब शाह ने पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 240, कश्मीर का अकबर कहा जाता है जैनुल आबदीन को। क्वेश्चन नंबर 241, तंजौर के बृहदेश्वर मंदिर को बनवाया था चोल शासक राजराज प्रथम ने। क्वेश्चन नंबर 242, जयपुर के राजा सवाई जयसिंह ने किन चार स्थानों पर जंतर मंतर का निर्माण करवाया था? दिल्ली, उज्जैन, जयपुर, मथुरा। क्वेश्चन नंबर 243, पूर्व का सिराज कहा जाता है जौनपुर को। क्वेश्चन नंबर 244, तालिकोटा का युद्ध हुआ पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में विजयनगर और बहमनी साम्राज्य के मध्य। क्वेश्चन नंबर 245, मीराबाई समकालीन थी तुलसीदास की। क्वेश्चन नंबर 246, मीराबाई का जन्म हुआ था चार सौ निन्यानवे ईस्वी के लगभग मेड़ता के कुदकी नामक ग्राम में।
क्वेश्चन नंबर दो सौ सैंतालीस, दोहरी शासन नीति को समाप्त किया था वारेन हेस्टिंग्स ने सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर दो सौ अड़तालीस, रानी लक्ष्मीबाई को अंतिम युद्ध में सामना करना पड़ा था फिरोज का। क्वेश्चन नंबर दो सौ उनचास, अनुशीलन समिति की स्थापना बरिंदर घोष एवं भूपेंद्रनाथ दत्त ने की थी उन्नीस सौ सात ईस्वी में, कलकत्ता में हुआ था। क्वेश्चन नंबर दो सौ पचास, भक्त तुकाराम समकालीन थे जहांगीर के। क्वेश्चन नंबर दो सौ इक्यावन, गुलाम वंश की स्थापना बारह सौ छह ईस्वी में किया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। क्वेश्चन नंबर दो सौ बावन, दिल्ली का पहला मुसलमान शासक था कुतुबुद्दीन ऐबक। क्वेश्चन नंबर दो सौ तिरपन, कुतुब मीनार का निर्माण कार्य पूरा करवाया इल्तुतमिश ने, जबकि कुतुब मीनार का कार्य शुरू करवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। क्वेश्चन नंबर दो सौ चौवन, इक्तादारी व्यवस्था का प्रचलन प्रारंभ किया था इल्तुतमिश ने। क्वेश्चन नंबर दो सौ पचपन, कुतुब मीनार का निर्माण किया गया था बख्तियार काकी की स्मृति में। क्वेश्चन नंबर दो सौ छप्पन, लाख बख्श कहा जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक को। कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु चौगान खेलते समय हो गई थी। क्वेश्चन नंबर दो सौ सत्तावन, ढाई दिन का झोपड़ा बनवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। क्वेश्चन नंबर दो सौ अंठावन, मोहम्मद गोरी ने प्रथम अक्ता प्रदान किया था कुतुबुद्दीन ऐबक को। क्वेश्चन नंबर दो सौ उनसठ, कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हुई थी चौगान खेलते समय घोड़ा से गिरकर। क्वेश्चन नंबर दो सौ साठ, इक्ता सेना का गठन किया था इल्तुतमिश ने। क्वेश्चन नंबर दो सौ इकसठ, दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाला पहला अफगान शासक था बहलोल लोदी। पहला अफगान शासक था बहलोल लोदी। क्वेश्चन नंबर दो सौ बासठ, दिल्ली सल्तनत की राजभाषा थी फारसी। क्वेश्चन नंबर दो सौ तिरसठ, दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक था इब्राहिम लोदी। क्वेश्चन नंबर दो सौ चौंसठ, गुप्तचर विभाग को संगठित किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। क्वेश्चन नंबर दो सौ पैंसठ, दो अस्पा तथा सी अस्पा मनसब की शुरुआत की थी जहांगीर ने। क्वेश्चन नंबर दो सौ छाछठ, चांदी का टंका और तांबे का जीतल नामक सिक्का चलवाया था इल्तुतमिश ने। क्वेश्चन नंबर दो सौ सड़सठ, शुद्ध अरबी के सिक्के जारी करने वाला पहला तुर्क सुल्तान था इल्तुतमिश। क्वेश्चन नंबर दो सौ अड़सठ, चंगेज खान ने भारत पर आक्रमण किया था इल्तुतमिश के शासनकाल में। क्वेश्चन नंबर दो सौ उनहत्तर, कुतुबुद्दीन ऐबक का मकबरा है लाहौर में। क्वेश्चन नंबर दो सौ सत्तर।
मोहम्मद बिन तुगलक का मूल नाम था जूना खां। क्वेश्चन नंबर दो सौ इकहत्तर, सनकी या पागल सुल्तान कहा जाता है मोहम्मद बिन तुगलक को। क्वेश्चन नंबर दो सौ बहत्तर, भारत में सर्वप्रथम सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया था मोहम्मद बिन कासिम ने। क्वेश्चन नंबर दो सौ तिहत्तर, इब्न बतूता भारत आया था मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में। इब्न बतूता मोरक्को यात्री था। क्वेश्चन नंबर दो सौ चौहत्तर, मीनाक्षी मंदिर अवस्थित है मदुरै में, जो कि तमिलनाडु में स्थित है। क्वेश्चन नंबर दो सौ पचहत्तर, गोमतेश्वर की मूर्ति स्थित है कर्नाटक में। क्वेश्चन नंबर दो सौ छिहत्तर, हम्मुराबी शासक था बेबीलोन का। क्वेश्चन नंबर दो सौ सतहत्तर, अलीनगर की संधि हुई थी सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर दो सौ अठहत्तर, घोड़ा दागने तथा हुलिया बदलने की प्रथा चलाया था अलाउद्दीन खिलजी ने। क्वेश्चन नंबर दो सौ उनासी, बाजार नियंत्रण प्रणाली लागू किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। क्वेश्चन नंबर दो सौ अस्सी, विजयनगर की प्रथम राजधानी थी हम्पी। विजयनगर की दूसरी राजधानी थी पेनुकोंडा। क्वेश्चन नंबर दो सौ बयासी, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हरिहर और बुक्का ने। क्वेश्चन नंबर दो सौ तिरासी, हम्पी के अवशेष है विजयनगर साम्राज्य का। क्वेश्चन नंबर दो सौ चौरासी, हम्पी स्थित है तुंगभद्रा नदी के किनारे। क्वेश्चन नंबर दो सौ पचासी, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसके शासनकाल में हुई थी? मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में। क्वेश्चन नंबर दो सौ छियासी, कृष्ण देवराय के राजगुरु थे व्यासराज। क्वेश्चन नंबर दो सौ सतासी, आंध्र भोज कहा जाता है कृष्ण देवराय को। क्वेश्चन नंबर दो सौ अठासी, विट्ठल मंदिर का निर्माण करवाया था कृष्ण देवराय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहमनी राज्य का संस्थापक था अलाउद्दीन हसन गंगू। क्वेश्चन नंबर दो सौ नब्बे, बहमनी साम्राज्य की राजधानी थी गुलबर्गा। बहमनी वंश का अंतिम शासक था कलीमुल्लाह। क्वेश्चन नंबर दो सौ बानवे, मुगल वंश साम्राज्य का संस्थापक था बाबर। मुगल शासकों का क्रम सबसे पहले बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब और अंतिम मुगल बादशाह था बहादुर शाह जफर द्वितीय। क्वेश्चन नंबर दो सौ चौरानवे, बाबर का पूरा नाम था जहीरुद्दीन बाबर। क्वेश्चन नंबर दो सौ पंचानवे, बाबर का जन्म हुआ था चौबीस फरवरी चौदह सौ तिरासी को फरगना में। बाबर की मृत्यु हुई थी सत्ताईस दिसंबर पंद्रह सौ तीस को।
क्वेश्चन नंबर दो सौ संतानवे, खानवा का युद्ध जो कि 17 मार्च 1527 को हुआ था बाबर और राणा संगा के बीच। क्वेश्चन नंबर दो सौ अंठानवे, बाबरनामा की रचना किया था बाबर ने, जो कि तुर्की भाषा में लिखा गया था। क्वेश्चन नंबर दो सौ निन्यानवे, बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए निमंत्रण दिया दौलत खां लोदी और आलम खां ने। क्वेश्चन नंबर तीन सौ, बाबर की इब्राहिम लोदी पर विजय का कारण था तोपखाना। आज तक हम यहीं तक रखते हैं जीके को, नेक्स्ट वीडियो आगे अपलोड होगा।